नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार comics BAUNA RAKSHASH. BAUNA RAKSHASH, चित्रांकन बेदी, कहानी BIMAL CHATTERJEE। किसी समय जयगढ़ देश में केशव नाम का एक युवक रहा करता था। वह राजा जयसिंह के यहाँ मामूली सा नौकर था। उसका काम था राजा के खाने के लिए प्रतिदिन ताज़ा मांस का प्रबंध करना। अतः वह जंगल में प्रतिदिन अपने हाथ से किसी न किसी जानवर का शिकार करता और उसे शाही बावर्ची खाने में पहुंचा देता। एक दिन भटकते भटकते सारा दिन बीत गया, लेकिन अभी तक कोई शिकार हाथ नहीं लगा। अब क्या होगा? यदि महाराज को ताज़ा मांस नहीं मिला तो वे मुझे फांसी पर लटकवा देंगे। तभी आहा, कबूतरी, खाली हाथ लौटने से तो अच्छा है इसका ही शिकार कर लिया जाए। इसकी जान कम से कम मेरी जान तो बचा ही देगी। अगले पल जैसे ही उसने कबूतरी पर निशाना साधा, ठहरो ठहरो ए युवक, मुझे मत मारो। केशव कबूतरी को मनुष्य की बोली बोलते देख आश्चर्यचकित हो उठा और कबूतरी को मारने का इरादा त्याग पेड़ के नजदीक आ गया और बोला, आश्चर्य है, तुम मनुष्य की बोली भी बोल सकती हो। कौन हो तुम? मैं कौन हूँ यह मैं तुम्हें अभी नहीं बता सकती। हाँ, यदि तुम मुझे न मारो और अपने घर में रख लो तो वक्त आने पर मैं तुम्हारे बहुत काम आऊंगी। कबूतरी की बात पर केशव को विश्वास तो नहीं हुआ, लेकिन उसके बार बार कहने और मनुष्य की बोली बोलते देख वह उसे कोई असाधारण पक्षी समझ अपने घर ले आया। केशव पौ फटते ही जंगल में जाता, जंगली मुर्गी व दूसरे अन्य जीवों का शिकार करता और शाही रसोई में दे आता। एक दिन जब वह नित्य की भांति जंगल जाने को तैयार हुआ तो कबूतरी बोल उठी, ठहरो केशव, मैं देख रही हूँ कि तुम बहुत ही गरीबी का जीवन व्यतीत कर रहे हो। हाँ, तुम ठीक ही कह रही हो कबूतरी रानी, परंतु मैं कर भी क्या सकता हूँ, भाग्य में शायद ऐसा ही जीवन जीना लिखा है। यदि तुम मुझे थोड़ा चमड़ा और सुनहरी रेशम का धागा लाकर दो तो मैं कोई ऐसा उपाय करूंगी जिससे तुम्हारी गरीबी दूर हो सके। हाँ हाँ हाँ, तुम गरीबी दूर करोगी? विश्वास नहीं होता। खैर, फिर भी मैं तुम्हें चमड़ा और धागा लाकर जरूर दूंगा। और उसी संध्या को घर लौटते समय केशव ने कुछ रुपया उधार लेकर चमड़ा और सुनहरी धागा खरीद लिया। पता नहीं इस चमड़े और सुनहरे धागे का वह क्या करेगी। जब वह अपने घर पहुंचा, क्या मेरी मंगाई हुई चीज ले आए केशव? हाँ, यह रहा चमड़ा और सुनहरा रेशमी धागा, अब तुम जानो और तुम्हारा काम। और रात को जब केशव खा पीकर सो गया, अब ठीक है, अब मैं निश्चिंत होकर अपना काम आरंभ कर सकती हूँ। दूसरे ही क्षण कबूतरी एक सुंदर स्त्री के रूप में परिवर्तित हो गई। फिर वह उस चमड़े और सुनहरी रेशमी धागे से जूती का जोड़ा बनाने बैठ गई। और भोर होने से पहले यह जोड़ी केशव की किस्मत बदल देगी। अब जल्दी से फिर कबूतरी बन जाऊं, वह जागने ही वाला होगा। और वह पुनः कबूतरी बन अपने स्थान पर जा बैठी।
सुबह जब केशव की आंख खुली, अरे! और केशव ने लपक कर उस अद्भुत जूती की जोड़ी को उठा लिया। आहा, ऐसी अद्भुत जोड़ी तो मैंने पहले कभी नहीं देखी, लेकिन यह यहाँ आई कहाँ से? तभी केशव, इस जोड़ी को बाजार में ले जाओ और जो व्यापारी सर्वप्रथम इसकी पंद्रह स्वर्ण मुद्राएं दे उसी को बेच देना, फिर देखना तुम्हारे दिन कैसे फिरते हैं। ठीक है कबूतरी रानी, लेकिन क्या तुम बता सकती हो कि यह अनोखी जोड़ी यहाँ आई कहाँ से? इसे मैंने रात भर में तैयार किया है, अब तुम देर न करके इसे बाजार ले जाओ, लेकिन ध्यान रहे केशव, लालच मत करना, वरना मुसीबत में फंस जाओगे। मैं तुम्हारी बात ध्यान में रखूंगा। केशव उस जोड़ी को हाथ में लेकर तुरंत बाजार पहुंच गया और वहां आवाज लगाता हुआ उचित दाम देने वाले खरीदार की तलाश में घूमने लगा। वाह, कितनी शानदार जोड़ी है उसके पास। और देखते ही देखते वहां भीड़ जमा हो गई। वाह, क्या अद्भुत जोड़ी है, पहले कभी नहीं देखी। क्यों भाई, क्या कीमत लोगे इसकी? आप खरीदार हैं, आप ही उचित दाम बताइए। सभी अपने सामर्थ्य अनुसार उसकी कीमत बताने लगे। मैं पचास स्वर्ण मुद्राएं दूंगा, मैं सौ, मैं दो सौ। तभी वहां के राजा का मंत्री शक्ति सिंह वहां से गुजरा। अरे, यह भीड़ कैसी? अगले ही पल, ए व्यापारियों, यहाँ भीड़ कैसे लगा रखी है तुम लोगों ने? हम इस सुंदर जूती की जोड़ी की कीमत तय नहीं कर पा रहे हैं हुजूर, आप ही कुछ बताएं। मंत्री की दृष्टि भी जब केशव के हाथों में थमी उस जोड़ी पर पड़ी तो वह भी ठगा सा देखता रह गया। वाह, अद्भुत, लेकिन यह केशव जैसे मामूली इंसान के हाथों में कहाँ से लग गई? यदि मैं यह जोड़ी महाराज को भेंट करूं तो वे निश्चित रूप से प्रसन्न हो उठेंगे। दूसरे ही पल वह गरज उठा, ए केशव, सच सच बताओ, ये अमूल्य जोड़ी तुम्हारे हाथ कहाँ से लगी? तुम इसे कहीं से चुरा कर तो नहीं लाए? नहीं नहीं हुजूर, मेरे पास एक सुंदर कबूतरी है, उसी ने बनाई है। फिर केशव ने डरते डरते मंत्री को सारी कहानी सुना दी। कबूतरी ने बनाई है? बड़ी विचित्र कहानी है। खैर, इस संबंध में बाद में सोचूंगा, फिलहाल इससे इसका सौदा करूं। ए केशव, मुझे महाराज के लिए यह जोड़ी चाहिए। मैं नहीं जानता कि इसकी सही कीमत क्या है, किंतु जितना धन मेरी जेब में होगा वही कीमत उचित होगी। लेकिन हुजूर, कबूतरी ने तो। लेकिन वेकिन कुछ नहीं, तुम अपनी जोड़ी पकड़ो, मैं धन निकालता हूँ। फिर जूती की जोड़ी को थमा मंत्री ने अपनी जेब से कपड़े की एक छोटी सी थैली निकाली और उसमें रखा धन अपनी हथेली पर उलट दिया। ओह, केवल पंद्रह स्वर्ण मुद्राएं ही निकली। यह लो पंद्रह स्वर्ण मुद्राएं, यही है तुम्हारी जूती की उचित कीमत। ना नुकुर मत करना, इसे संभालो और जोड़ी मेरे हवाले करो। केशव प्रसन्न हो उठा। आप सलामत रहे हुजूर, कबूतरी ने पंद्रह स्वर्ण मुद्राओं में ही इस जोड़ी को बेचने के लिए कहा था। लीजिए, जोड़ी आपकी हुई। मंत्री ने जोड़ी संभाली और अपने घोड़े पर सवार हो वहां से चल पड़ा। केशव ने भी घर की राह ली। समझ में नहीं आता कि कबूतरी ने केवल पंद्रह स्वर्ण मुद्राओं में ही उस अद्भुत जोड़ी को बेचने के लिए क्यों कहा, जबकि कीमत तो बहुत ज़्यादा मिल रही थी। उतने धन से तो आज ही मेरी दरिद्रता दूर हो गई होती।
उधर मंत्री शक्ति सिंह ने राजमहल पहुंचकर वह अद्भुत जोड़ी राजा जयसिंह को दिखाई। वाह, निसंदेह बहुत सुंदर और अद्भुत जोड़ी है, मुझे पसंद आई मंत्री जी। मैं आपको इसकी मुंह मांगी कीमत देने के लिए तैयार हूँ। मांगिए, क्या कीमत चाहते हैं आप इसकी? अब मैं क्या कहूँ महाराज, आप जो प्रसन्न होकर दें मुझे स्वीकार होगा। वैसे इसे मेरी ओर से तुच्छ भेंट ही समझें। मंत्री शक्ति सिंह के उत्तर से प्रसन्न होकर राजा जय सिंह ने खजांची को पंद्रह हजार स्वर्ण मुद्राएं लाने का आदेश दिया। खजांची पंद्रह थालियों में स्वर्ण मुद्राएं सजा लाया। यह इनाम आपके लिए है मंत्री जी, लीजिए, संभालिए। महाराज की सदा जय जयकार हो। पंद्रह हजार स्वर्ण मुद्राएं लेकर मंत्री शक्ति सिंह खुशी खुशी अपने घर लौटा। यह सब उस तरफ रख दो। वाह, मजा आ गया, केवल एक जोड़ी के लिए पंद्रह हजार स्वर्ण मुद्राएं। सोचते सोचते शीघ्र ही लालच ने उसकी बुद्धि भ्रष्ट करनी आरंभ कर दी। यदि वास्तव में ही केशव की कबूतरी इतने अद्भुत और अद्वितीय सुंदर जोड़े बना सकती है तो क्यों न उससे उस विचित्र कबूतरी को हथिया लिया जाए, तब मुझे देश का सबसे बड़ा धनवान बनते देर नहीं लगेगी। परंतु कबूतरी को प्राप्त करने के लिए सबसे पहले केशव को रास्ते से हटाना पड़ेगा, वरना यदि मैंने सीधे सीधे केशव से उसे हथियाने की कोशिश की तो बात महाराज तक पहुंच सकती है और फिर लेने के देने पड़ सकते हैं। काफी सोचने विचारने के बाद उसे एक उपाय सूझा और अगले दिन ही उसने अपना एक नौकर भेजकर केशव को बुलवा लिया। आज्ञा करें हुजूर, तुम्हें मालूम ही है कि महाराज को विचित्र विचित्र चीजें एकत्रित करने का बहुत शौक है। कल वे तुम्हारी दी हुई जोड़ी पाकर बहुत प्रसन्न हुए और उन्हें विश्वास हो गया कि गाने वाला कुत्ता उन्हें लाकर केवल तुम ही दे सकते हो। यदि तुम गाने वाला कुत्ता ले आए तो महाराज तुम्हें मुंह मांगा इनाम देंगे, लेकिन यदि उसे लाने में सफल न हुए तो तुम्हारा सिर धड़ से जुदा कर दिया जाएगा। अब तुम जा सकते हो। ज, जी हुजूर। मंत्री से विदा ले केशव उदास हो अपने घर की ओर चल पड़ा। हे ईश्वर, इस कबूतरी ने मुझे किस मुसीबत में फंसा दिया। न वह जूते बनाकर देती, न मैं इस मुसीबत में फंसता। उधर केशव के जाने के बाद, हा हा हा, बेचारा, जिस मुश्किल काम पर मैंने उसे भेजा है उसे पूरा करके आज तक कोई जिंदा नहीं लौटा। किंतु कबूतरी पर कब्जा करने से पहले मैं एक सप्ताह तक उसके लौटने का इंतजार तो अवश्य करूंगा, ताकि जल्दबाजी में झंझट न खड़ा हो पाए। इधर जब केशव उदास हो घर पहुंचा। क्या हुआ केशव, तुम उदास क्यों हो? मुझे बताओ, शायद मैं तुम्हारी मुश्किल आसान कर सकूं। उत्तर में केशव ने कबूतरी को सारा किस्सा बताते हुए अंत में खींच भरे स्वर में कहा, अब तुम ही बताओ, मैं गाने वाला कुत्ता कैसे और कहाँ से लाऊं? यह सारी मुसीबत तुम्हारे कारण ही उत्पन्न हुई है।
चिंता मत करो केशव, और खा पीकर आराम से सो जाओ, सुबह तक कोई ना कोई राह मैं निकाल लूंगी। और कबूतरी की बात मानकर जब केशव खा पीकर गहरी नींद सो गया तो कबूतरी फिर सुंदर युवती के रूप में परिवर्तित हो गई। कितना भोला है बेचारा, और मंत्री मुझे हथियाने के लिए इसे अपने मार्ग से हटाना चाहता है, लेकिन मेरे रहते वह अपने उद्देश्य में कभी सफल नहीं हो पाएगा। इसके बाद परी ने जैसे ही अपनी जादू की सुनहरी छड़ी घुमाई, तुरंत वहां लोहे की तीन टोपियां, एक संडासी व तीन छड़ियां प्रकट हो गई। सुबह जब केशव जागा तो वह फिर कबूतरी बन चुकी थी। कबूतरी रानी, क्या तुमने कोई उपाय सोचा? हाँ, देखो, वह सामने तीन टोपियां, एक संडासी और तीन छड़ियां रखी हैं। ध्यान से सुनो, जब तुम सात समुद्र और बारह राज्यों को पार कर शीशे के पहाड़ पर पहुंचोगे तो उस कुत्ते का जादू भरा गीत सुनकर नाचने लगोगे। लेकिन फिर कबूतरी ने उसे कुत्ते पर काबू पाने का उपाय बताते हुए टोपी, संडासी और छड़ियों के प्रयोग के बारे में सब कुछ अच्छी तरह बता दिया। तब केशव तीनों टोपियां, छड़ियां, संडासी व तीर धनुष लेकर घर से निकल पड़ा और नदी नाले पार कर भयानक जंगलों से गुजरता हुआ सात समुद्रों और बारह राज्यों को पार कर आखिरकार शीशे के पहाड़ तक पहुंचने में सफल हो गया। उफ, कैसा विचित्र पहाड़ है यह, काफी संभल कर चढ़ना होगा, लेकिन पहले लोहे की तीनों टोपियां पहन लूं। लोहे की तीनों टोपियां पहन केशव ने संभल कर पहाड़ पर चढ़ना शुरू किया, परंतु अभी वह कुछ ही ऊपर चढ़ा होगा कि उसके कानों में किसी के गाने की सुरीली आवाज़ सुनाई दी। ओह, यह तो उसी विचित्र गाने वाले कुत्ते की ही जादू भरी आवाज़ मालूम देती है। जल्दी ही कानों में रुई ठूंस लूं, वरना नाचते नाचते मर जाऊंगा। फिर दोनों कानों में रुई ठूस जैसे ही वह उस शीशे के पहाड़ के ऊपर पहुंचा, एक भयानक एवं लंबे चौड़े कुत्ते ने उस पर आक्रमण कर दिया। उफ! परंतु सिर पर तीन लोहे की टोपियां होने के कारण उसे कोई चोट नहीं पहुंची। ओह, दो टोपियां तो तोड़ डाली, अब जल्दी से इसे काबू में करना होगा, वरना मारा जाऊंगा। और अगले ही पल केशव ने फुर्ती के साथ उसकी गर्दन संडासी में जकड़कर उसे नीचे गिरा दिया। अब बोल बच्चू, बचकर कहाँ जाएगा? कबूतरी के कहे अनुसार केशव ने पहले उसे लोहे की छड़ी से पीटा, जो टूट गई, फिर तांबे की छड़ी से पीटा, वह भी टूट गई। अंत में वह टीन की छड़ी से उसे पीटने लगा। टीन की छड़ी मुड़ जाती पर टूटने का नाम न लेती। लगातार होने वाली पिटाई से शीघ्र ही कुत्ता केशव के आगे गिड़गिड़ा उठा। मुझे छोड़ दो भाई, मुझे छोड़ दो, तुम जो कहोगे मैं वही करूंगा। तब बोलो, क्या तुम मेरे साथ चलने के लिए तैयार हो? हाँ हाँ, मैं तैयार हूँ, मुझे और मत मारो। कुत्ते द्वारा वचन देते ही केशव ने उसे मारना बंद किया और उसे बांधकर वापस अपने देश की ओर लौट पड़ा। कुछ दिनों बाद, अरे केशव, तुम? हुजूर, मैं आपका हुक्म बजा लाया हूँ, वह रहा वही गाने वाला कुत्ता। क्या?
लेकिन तुम इतनी आसानी से इसे लाने में कैसे सफल हुए? अपनी उसी विचित्र कबूतरी के कारण। फिर केशव ने मंत्री को सारा किस्सा सुना दिया। पहले तो मंत्री को विश्वास ही नहीं हुआ, लेकिन जब उसने कुत्ते का पागल कर देने वाला गाना सुना तो उसे विश्वास करना ही पड़ा। शाबाश केशव, लो अपना इनाम और जाकर मौज करो। धन्यवाद मंत्री जी। केशव के जाने के बाद मन ही मन वह और अधिक बेचैन हो उठा। अब वह हर कीमत पर उसकी कबूतरी हथियाना चाहता था। सोचते सोचते सहसा उसके दिमाग में फिर कोई नया उपाय आया और वह प्रसन्नता से उछल पड़ा। वो मारा, इस बार केशव हरगिज नहीं बच पाएगा और कबूतरी मेरी हो जाएगी। हा हा हा। अगले दिन उसने केशव को पुनः बुला भेजा। महाराज तुमसे बहुत प्रसन्न है केशव, लेकिन तुमसे एक काम और लेना चाहते हैं। वह क्या मंत्री जी? न जाने पाताल में, न जाने आकाश में, न जाने धरती पर, न जाने पानी में एक काला BAUNA RAKSHASH रहता है। तुम्हें उसे किसी भी तरह पकड़कर यहाँ हमारे पास लाना है। ओह, लेकिन ध्यान रहे, यदि तुम काले बौने राक्षस को ले आए तो पहली बार की तरह ढेर सारा धन इनाम में मिलेगा, अन्यथा गर्दन काट दी जाएगी। अब जाओ। मारे गए। जो आज्ञा हुजूर। देखूंगा इस बार कैसे करती है कबूतरी इसकी मदद। लगता है इस बार नहीं बचूंगा। घर पहुंचकर केशव फूट फूट कर रोने लगा। तुम इस तरह क्यों रो रहे हो केशव? अब क्या मुसीबत आ पड़ी है तुम पर? तब केशव ने कबूतरी को मंत्री का दूसरा आदेश भी सुना दिया। काले बौने राक्षस का नाम सुनकर वह मन ही मन चौंक उठी। ओह, काला BAUNA RAKSHASH! तुम किस सोच में डूब गई कबूतरी रानी? क्या तुम इस बार मेरी कोई मदद नहीं करोगी? जरूर करूंगी केशव, अब तुम खा पी कर सो जाओ, सुबह मैं तुम्हें उसको पकड़कर लाने का उपाय बताऊंगी। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद कबूतरी रानी। केशव के सोने के पश्चात कबूतरी पुनः सुंदर स्त्री के रूप में परिवर्तित हो गई। यह काठ का घोड़ा केशव की मदद करेगा और मंत्री की योजना पर पानी फेर देगा। दूसरे दिन सुबह जब केशव की आंख खुली, अरे यह सुंदर काठ का घोड़ा यहाँ कहाँ से आ गया? उसे आश्चर्यचकित देख कबूतरी रानी बोल उठी, इसे मैंने ही तैयार किया है केशव, इस पर बैठ जाओ, यह तुम्हें उस काले बौने राक्षस तक पहुंचा देगा। ओह, तुम कितनी अच्छी हो कबूतरी रानी। केशव ने प्रसन्न होकर घोड़े को घर से बाहर निकाला और उस पर सवार हो गया। घोड़ा तुरंत आकाश में उड़ने लगा। आहा, कितना अद्भुत है यह घोड़ा। जब घोड़ा उसे लेकर शहरों, गांवों, जंगलों, पहाड़ों को लांघने के पश्चात एक विशाल समुद्र के ऊपर से गुजरा तो वह शीघ्रता से काठ के घोड़े से बोला, काठ के घोड़े, मैं बहुत थक गया हूँ, अतः अब कुछ देर मैं आराम करना चाहता हूँ। ठीक है मेरे मालिक। और काठ का घोड़ा तुरंत नीचे उतरने लगा। केशव ने नीचे देखा तो आश्चर्यचकित हो उठा, अरे इस वीराने में यह स्वर्ण महल कैसा? आश्चर्य मत कीजिए मेरे मालिक, यह सब मेरा ही चमत्कार है। ओह, शीघ्र ही। वाह, कितना सुंदर स्थान है। मालिक, अब आप महल में जाकर खाओ पियो और आराम करो, लेकिन समुद्र की ओर ध्यान रखना ना भूलें।
वह क्यों? तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।